सब्सक्राइब एक्जाम्स आपका रजदीक है और इसमें MCQE है यह भी फिक्स है एक कोईशन है जो कि फिजिक्स में मेरी मेरा उम्मीद है कि यह कोईशन डिफिनिटली आजाए आजाएगा और यह कोईशन बहुत तेरह नहीं है लेकिन इस्टुडेंट को इसमें प्रॉब्लम है रेफ्रेक्टिव इंडेक्स से रिलेटेट कोईशन आज हम लोग एक छोटा सही वीडियो है इसको देखिए बढ़ हां से एक टापिक है एक प्रिंसिक्पल प्रिंसिक्पल और रिफर्सिब्लीटी रिफर्सिब्लीटी अफ्लाइं यह टापिक से कोईशन डिमरिकल आता है आप इसको देखिए बिल्कुल इजी है बिल्कुल आप बना देंगे जैसे माल लेते हैं कि यह एर है सपूच करते हैं कि यह एर है और इधर हम लोग माल लेते हैं यह ग्लास है एड़े ऑफ लाइट यहां पर से चलना शुरू किया और इस पॉइंट पर आके इंसिदेंस किया एक नॉर्मल यहां पर डाल लेते हैं इस तरह से चूकि एर रेर मेडियम है और क्लास डेंसर मेडियम है तो रेर मेडियम से डेंसर मेडियम में जब लाइट चाखल करेगा तो नॉर्मल के तरफ चूक जाएगा तो इसका पाथ कुछ इस तरह से हो जाएगा अब अगर यह क्लियर हो गया यहां पर हम लोग इसको आई मान लेते हैं और ये आरा होगा है. इस कासे में, एंगल of incidence-I is greater than angle of reflection-R होगा चाहला होगा, च्र으 की a ray of light rake is travelling from arer medium to denser medium अब अगर ये ray of light को इस तरह से में आप सादाए, कि ये इस तरह से पास करेड़ यह तरह हो तो ये अपनी original पाथ को ही फॉलो करेगा इसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलीटी ऑफ लाइट अब रिफ्रेक्टिव इंडेक्स का इससे क्या रिष्ता है देखिए मान लेते हैं कि एर से ग्लास में जब रे अफ लाइट पास कर रहा ह है तो उसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स मियू है मियू इसको इस तरह से हम लोग सिंबॉलिकली अरे प्रजेट करें तो यह इसका मतलब हुआ कि रे आफ लाइट एर से ग्लास में जा रहा है इसका डाइग्रम यह पहला वाला केस था अब दूसरा वाला केस में क्या हो जा क्लास से यह एर में जा रहा है यह किस नम्मर सेकेंड था इधर से यह इधर जाएगा तो इस तोनों का जो प्रोड़क्ट होगा यानि की ए म्यू जी मल्टिप्लाइग जी म्यू ए या हमेशा वन होगा इसी को हमनों प्रिंसिपल अफ रिवर्सिबिलीटी आफ यह गोंते ह एक वीडियो मैंने इस पर बनाया है आप उसको भी देख सकते हैं और अगर किसी कंसर्प्ट में आपको प्रोब्लेम हो तो कोमेंट में लिखें मैं फिर से बनाऊंगा पचीस बार इची वीडियो बनाते रहा जाऊंगा जब तक कि आप समझने ही जाएगे रहा इस पी छो कोई फ्रॉम एक टूप्लास को दिखिए एर टूप्लास जैसा अभी हम लोगोने डियाग्राम पर डिसकस किया वही कोशन है तर इफ्रेक्टिव इंडेक्स अफ लाइट कोई फ्रॉम एर टूप्लास एर टूप्लास का मतलग ए मुव जी इसका मतलग यही हुआ कि रहे एर टूप्लास is 1.5 is equal to 1.5 here 1.5 the hour then we have to find the refractive index of light when it goes from glass to air इसका मतलब gas to air का मतलब होंगिया जी व्यू यह हमको पाई करना है कोई प्रॉब्लेम नहीं होगा आपको क्योंकि principle of reversibility को अच्छे तरह जानने के बाद आप खेलियर्ली समझ के रहूंगे कि हमको करना क्या है यहां पर आपको दिया हुआ है 1.5 1.5 इंटो यह वहलू फाइं करना है इसको simply मु माल लेते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है इस इकोल टू 1.5 यहां पर तेन देके इसका डेस्मार कर देते हैं तो यह आ जाता है तेन बाइस फिप्टी फाइब से तू फाइब से त्री इस एकोल टू बाइब त्री और इसको पॉइंट में बदलोगे तो यह आ जाएगा 0.67 यह आंसर है यह बहुत ही इंपर्टिट कोशन है और जो पेपर मेरे हाथ में आपने देखा वो मैंने आज प्रिंट करवाया था और उसमें से कुछ कोश्चन मैंने सेलक्ट किया है वह आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा डिफिनितली जो कोशन बताऊंगा सी और सौट है आज इतना सा ही है ठीक जाए है जे आप